नमस्कार, मैं नीरज, आप देख रहे हैं BSA national news. आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसी लड़की की, वो लड़की जिसने भारत का नाम पूरे विश्व में रोशन किया है और वह लड़की एक ऐसे समाज से ताल्लुक रखती है जिस समाज की महिलाओं को किसी भी प्रकार का कोई अधिकार नहीं था। आज हम उस लड़की के बारे में आपको बताएंगे जिस लड़की ने भारत का नाम पूरे विश्व में ऊंचा किया है। वह लड़की कोई और नहीं, उस लड़की का नाम है हिमा दास। हिमा दास के जीवन परिचय के बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें।
भारत की स्टार एथलेटिक हिमा दास का जन्म 9 जनवरी सन 2000 को असम राज्य के नागांव जिले के एक दलित परिवार में हुआ था। हिमा दास के पिता का नाम रणजीत दास और उनकी माता का नाम जोमाली दास है। उनके पिता खेती का काम करते हैं और उनकी माताजी गृहिणी हैं। हिमा दास के घर में 16 सदस्य हैं और घर परिवार की आर्थिक स्थिति ऐसी है कि खाने पीने का किसी भी तरह गुजर बसर हो जाता है। हिमा दास के परिवार में हिमा और उनके माता पिता के अलावा पांच भाई और बहन हैं। हिमा ने अपनी शुरुआती पढ़ाई डीग गांव से ही की। खेलों में रुचि होने के कारण हिमा ने अपनी पढ़ाई जारी नहीं रख सकी। हिमा दास का कैरियर। जब हिमा गांव में रहती थी तो बाढ़ की वजह से कई दिन तक प्रैक्टिस नहीं कर पाती थी, क्योंकि जिस मैदान में वह दौड़कर तैयारी करती थी, बाढ़ आने पर वह पानी से लबालब हो जाता था। वर्ष 2017 में हिमा राजधानी गुवाहाटी में एक कैंप में हिस्सा लेने आई थी। तब हिमा दास पर निपुण दास की नज़र पड़ी थी और हिमा दास के जीवन में एक गुरु की कमी थी, वो पूरी हो गई थी। जिसके बाद निपुण दास ने हिमा को एथलेटिक के गुण सिखाए। निपुण दास ने हिमा के बारे में बताया था कि एक बार जनवरी का महीना था, हिमा एक स्थानीय कैंप में हिस्सा लेने राजधानी गुवाहाटी पहुंची थी। उस समय वह ट्रैक पर जिस तरह दौड़ रही थी, मुझे लगा कि इस लड़की में आगे तक जाने की काबिलियत है। इसके बाद निपुण दास हिमा के गांव में उनके माता-पिता से मिले और कहा कि वे हिमा को बेहतर कोचिंग के लिए गुवाहाटी ले जाना चाहते हैं, लेकिन हिमा के माता-पिता गुवाहाटी में हिमा दास को भेजने का खर्च नहीं उठा सकते थे, लेकिन बेटी को आगे बढ़ती हुई देखना चाहते थे। इस मुश्किल स्थिति में निपुण दास ने हिमा के माता-पिता से कहा कि मैं हिमा के गुवाहाटी में रहने का खर्च मैं खुद उठाऊंगा, बस आप हिमा को बाहर रहने की मंजूरी दे दो, जिसके लिए हिमा के माता-पिता तैयार हो गए। शुरुआत के दिनों में हिमा को फुटबॉल खेलने का बहुत शौक था। वे अपने गांव या जिले के आसपास छोटे-मोटे फुटबॉल मैच खेलकर 100-200 रुपये जीत लेती थी। फुटबॉल में खूब दौड़ना पड़ता था, इसी वजह से हिमा का स्टेमिना अच्छा बना रहता था, जिस वजह से वह ट्रैक पर भी बेहतर करने में कामयाब रहती थी। हिमा दास के गुरु निपुण दास ने बताया कि जब उन्होंने हिमा को फुटबॉल से एथलेटिक में आने के लिए तैयार किया तो शुरुआत में उन्होंने हिमा को 200 मीटर की तैयारी करवाई, लेकिन बाद में उन्हें एहसास हुआ कि वे 400 मीटर में अधिक कामयाब रहेंगी।
हिमा दास से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों की बात करें तो हिमा दास का उपनाम ढिंग एक्सप्रेस है, जिसके लिए उन्हें जाना भी जाता है। हिमा का स्वभाव बड़ा ही सरल व सहज है। हिमा दास के बेस्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो वर्ल्ड अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप 2018 में हिमा फिनलैंड में स्वर्ण पदक जीतकर रातों रात सुर्खियों में आ गई थी। हिमा दास ने 400 मीटर की दौड़ स्पर्धा में इक्यावन पॉइंट छियालीस सेकंड का समय निकालकर स्वर्ण पदक जीता था, जिसके लिए हिमा दास को 25 सितंबर 2018 को राष्ट्रीय पुरस्कार अर्जुन अवार्ड से भी नवाजा गया था।
अगर आपको ये खबर अच्छी लगी तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।